बिसमिल्य रह्मान रहीम वेलकुम टू जंशेथ कंप्यूटर एकेडमी दियर स्टुनेंट आज में आप लोगं को पड़ाने जा रहा हूं स्टेटिक बाइंडिंग डिनामिक बाइंडिंग वर्चुल फंक्शन क्या होती है प्योर फंक्शन क्या होती है तो फस्ट अफाल ह हम डिफाइन करते पॉलीमर्फिसम को पॉलीमर्फिसम के बारे मैंने यहां पर लिका है वेने सिंगल डेटा अगया मतलब फंक्शन भी पॉसिबल है कोई और डिटा भी पॉसिबल है पर फारम डिफरेंट एक्शन इन स्लाइटली डिफरेंट सीच्वेशन यानी कोई इसके टास्क सअलोग करें इन इटिसकाल्लीमर्फिसम इसे ब्रमेंगर के इसको हम कहते हैं पॉलीमर्फिसम सिंपल से एक 60 यहां पर हम लेते हैं यह मैंने लिका है 5 plus 10 It means Plus के जरीए हम काम करते हैं Basically किस चीज़ का addition का इसके जरीए हम दो numbers को अपस में 8 करते हैं तो जब हम इसके दो number को अपस में 8 करते हैं तो हमरे पस result आता है 15 अब यहां पे जरा देखें यहां पे situation थोड़ी सी different है यहां पे एक string है यहां पे दूसरा string है अगर इसी plus operator को हम इस पे apply कर ले तो इनको aid करने की बज़ाए क्या करेगा concatenate करेगा इन दोनों को अपस में मिलाएगा It means plus यहां पे addition का काम कर रहा है और यहां पे concatenation का काम कर रहा है तो इसी चीज़ को हम कहते हैं polymorphism यानी same data के different shapes अचा यहां पे मैंने लिखा है polymorphism है पिर हमारे post topic आते है static binding, dynamic binding, virtual function, pure virtual function polymorphism का तो मेरे ख्याल में तोड़ा बहुत clear होगा अब जाते हैं static binding की जानेब तो static binding को मैंने यहां पे लिखा है static binding it is also called early binding इसको हम early binding भी कहते है in this technique compiler known knows in advance that which of the function with same name and arguments of parent or best class is to call when object of parent or child class call them अगर हमारे पास inheritance हो means जिसमे एक parent हो जुसरा child class हो और हम parent या child class के object के जरिये कोई function करना चाहे कौन सा वला function ऐसा function जो दोनों classes में same नाम से हो तो compiler advance में decide करता है कि कौन सा वला function काल होना है तो इसी situation को हम कहते है static binding यानि compiler पहले से जानता है कि कौन से वाले class के function को काल होना है तो इसको हम कहते हैं static binding इसके बाद है हमारे पास dynamic binding dynamic binding के बारे में यहां पर मैंने लिका है इस दी फिचर आफ उप यह object oriented programming का एक फिचर है in dynamic binding the compiler does not know in advance that which of the function with same name and arguments in parent class and child class is to call when object of class classes कौन से class is parent or child के or to call the function here the compiler will decide at run time that is why it is also called lead binding यानि lead binding में क्या होती है lead binding में compiler को पहले से पता नहीं होता के कौन सा वाला function कौन सा वाला का मतलब होता है के parent वाला function या पिर child वाला function काल होना है और ये compiler को तब पता चलता है जब वो चेक करता है के pointer में किस clause को object पड़ा है अब static binding और dynamic binding को समझने के लिए मैंने यहां पे एक program लिखा है जो next video में आपको available होगा तो please उसको must देखिए तक आप लोगों को अची तरह clear हो जाए के static और dynamic binding basically होती क्या है Thank you